तो दोस्तों, आज हमारे पास आई है solar semi integrated light repairing के लिए। इसमें आज हम इसको खोलेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और उसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके दिए गए नट बोल्ट को खोल लेते हैं अच्छी तरीके से। तो चारों मैंने नट फटाफट खोल दिए हैं एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से। उसके बाद हम इसके ग्लास को निकालेंगे अच्छी तरीके से, प्रॉपर ध्यान से ग्लास मैंने निकाल लिया है। इसके बाद देखा हमने कि इसमें बैटरी है, ड्राइवर भी है। सबसे पहले हम लोग इसके कनेक्शंस देख लेंगे, प्रॉपर कनेक्शन किए हैं कि नहीं किए अभी भी। कनेक्शन सारे ठीक थे। इसके बाद तो हम इसको जला के ऑन करके देखेंगे स्विच के वायर कनेक्ट करके। तो जैसे ही कनेक्ट किया ये लाइट ऑन नहीं हुई। उसके बाद हमने बैटरी के कनेक्शंस निकाल लिए और बैटरी का वोल्टेज चेक करते हैं। अगर बैटरी का वोल्टेज पूरा आता है तो बैटरी ओके है। इसमें आया है एक वोल्ट, तो इसका मतलब बैटरी को हमें चार्ज करने की ज़रूरत है। तो हमें सबसे पहले बैटरी को अब चार्जिंग के लिए भेज दे, देते हैं। तो चार्जिंग पे हमें हमने इसको पावर सप्लाई ऑन करने के बाद 14 वोल्ट्स के साथ देंगे, क्योंकि ये हमारी 12.8 की बैटरी है। तो जैसे ही मैंने पावर सप्लाई पे बैटरी को लगाया तो आप देख रहे हैं इसमें 2.53 करंट चलने लगा है। इसका मतलब बैटरी सही है। अब क्या करेंगे हम, जो फॉल्टी ड्राइवर है उसको नए ड्राइवर के साथ रिप्लेस करेंगे। और रिप्लेस करने के बाद हमने ये ड्राइवर और बैटरी दोनों इसमें चार्ज करके इसमें लगा दी है। और अब हम इसको चार्ज कर रहे हैं ड्राइवर की मदद से। तो आप देख रहे हैं उसके बाद भी ये करंट इसमें अच्छा जा रहा है। और डक्स को डाउन करके मैंने देखा तो ये प्रॉपर लाइट अब अच्छे से वर्क कर रही है विद ग्रीन इंडिकेशन के साथ। तो ये हमारी लाइट रिपेयर हो गई है। इसमें प्रॉब्लम निकली हमारी ड्राइवर की, तो ड्राइवर रिप्लेस करने के बाद ये लाइट रेडी है डिस्पैच के लिए। तो इसका भी रिपेयर है, हम उसको उसके बाद कोरियर करवा देंगे।